नमस्कार, न्यूज रूम में आप सभी का स्वागत है। राजनीति में जादूगर के नाम से विख्यात राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने अपनी कुर्सी बचाए रखने के लिए फिर नई चाल चल दी है। एक तरफ सचिन पायलट गहलोत के खिलाफ अभियान को नई धार दे रहे हैं तो दूसरी ओर गहलोत हर बार नए दांव से सचिन पायलट को मात दे रहे हैं। अब गहलोत ने जो दांव चला है उसके लपेटे में उन्होंने पूर्व मुख्यमंत्री वसुंधरा राजे को भी ले लिया है। यदि गहलोत का यह दावा सही है कि 2020 में उनकी सरकार को बचाने में वसुंधरा राजे ने योगदान दिया तो BJP में वसुंधरा के लिए मुश्किलें बढ़ सकती हैं। वैसे भी वसुंधरा समर्थकों का आरोप है कि BJP पूर्व मुख्यमंत्री राजे को किनारे करने का प्रयास कर रही है। ऐसे में गहलोत द्वारा वसुंधरा की तारीफ करना इस वर्ष होने वाले विधानसभा चुनाव से पहले अपनी ही पार्टी में वसुंधरा राजे की मुश्किलें बढ़ा सकता है। हम आपको बता दें कि राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने कहा है कि साल 2020 में उनकी सरकार राजनीतिक संकट से बच गई क्योंकि पूर्व मुख्यमंत्री वसुंधरा राजे और पूर्व विधानसभा अध्यक्ष और विधायक कैलाश मेघवाल ने पैसों के बल पर उनकी सरकार को गिराने के षड्यंत्र का समर्थन नहीं किया। उन्होंने केंद्रीय मंत्रियों अमित शाह, धर्मेंद्र प्रधान और गजेंद्र सिंह शेखावत पर अपनी सरकार को गिराए जाने का षड्यंत्र रचने का भी आरोप लगाया, जिसे खारिज करते हुए पूर्व मुख्यमंत्री वसुंधरा राजे ने कहा है कि गहलोत इस साल के अंत में होने वाले विधानसभा चुनाव में हार की आशंका से झूठ बोल रहे हैं। वसुंधरा राजे ने कहा है कि गृह मंत्री अमित शाह की ईमानदारी और सत्यनिष्ठा सर्वविदित है। हम आपको याद दिला दें कि तत्कालीन उप मुख्यमंत्री सचिन पायलट और 18 अन्य कांग्रेस विधायकों ने जुलाई 2020 में गहलोत के नेतृत्व के खिलाफ बगावत कर दी थी। पार्टी आलाकमान के हस्तक्षेप के बाद महीने भर चला संकट समाप्त हुआ था। इसके बाद सचिन पायलट को उप मुख्यमंत्री और राजस्थान कांग्रेस अध्यक्ष के पद से हटा दिया गया था। धौलपुर में वसुंधरा राजे के गृह क्षेत्र में रविवार को एक कार्यक्रम को संबोधित करते हुए अशोक गहलोत ने कहा कि उन्होंने राजस्थान में भैरव सिंह शेखावत के नेतृत्व वाली BJP नेतृत्व वाली सरकार को गिराने का समर्थन नहीं किया था, जिस समय वह प्रदेश कांग्रेस के अध्यक्ष थे। उन्होंने कहा कि यह अनुचित था और ऐसा ही कैलाश मेघवाल ने तथा वसुंधरा राजे सिंधिया ने किया। गहलोत ने कहा कि दोनों BJP नेताओं ने कहा कि हमारे यहाँ कभी चुनी हुई सरकारों को पैसे के बल पर गिराने की परंपरा नहीं रही है। गहलोत ने 2020 में कांग्रेस से बगावत करने वाले विधायकों पर भी निशाना साधते हुए कहा कि उन्हें भारतीय जनता पार्टी से लिए गए पैसे वापस करने चाहिए ताकि वे बिना किसी दबाव के अपना काम कर सकें।
शानदार प्रबंधन, शानदार इलाज हुआ राजस्थान के अंदर। बाद में संकट आया हमारे ऊपर, ये अमित शाह जी, धर्मेंद्र प्रधान, ये आपका गजेंद्र शेखावत जो केंद्रीय मंत्री है, इन सब ने मिलकर षड्यंत्र किया, पैसे बांट दिए राजस्थान के अंदर भी, पैसे वापस ले नहीं रहे वो लोग। मुझे चिंता लगी हुई है, पैसा क्यों नहीं ले रहे वो, वापस क्यों नहीं मांग रहे इनसे पैसा।
मैंने यहाँ तक कह दिया हमारे एमएलए को, जिससे पैसा लिया है, मान लो दस करोड़ लिया है, बीस करोड़ लिया है, जो भी लिया है, कुछ खर्च कर दिया हो, वो खर्च किया पोर्शन मैं दे दूंगा, ए आई सी सी दिलवा दूंगा उनको। वापस अमित शाह को दस करोड़ दो, वापस पंद्रह करोड़ दो, पंद्रह करोड़ दो उसको, उसका पैसा मत रखो। उसका पैसा रखोगे हमेशा अमित शाह आपके दबाव बनाए रखे, वो गृह मंत्री भी है, वो धमकाएगा, डराएगा, जैसे वो गुजरात में धमकाता डराता है, महाराष्ट्र में धमका के धमका के शिवसेना के दो टुकड़े कर दिए, पच्चीस एमएलए को ले गया। बहुत खतरनाक खेल खेलते हैं अमित शाह गृह मंत्री। तो मैंने एमएलए को कहा है, तुमने गलती कर दी कोई बात नहीं, भूलो माफ करो, तुमने खर्च कर दिया करोड़ दो करोड़ खर्च कर दिया, बता दीजिए मुझे, वो मैं खाना पूर्ति करूंगा अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष को क्या करके, उनका फिर वापस दो आप लोग। ये दबाव मेरे, आप ईमानदारी से काम कर सको और मैं पूरा साथ दूंगा आपका। मेरी ड्यूटी बनती है, तुमने गलती कर दी और मैंने मुझे आपने मुख्यमंत्री बनाया है, राहुल गांधी ने बनाओ, सोनिया गांधी ने बनाओ, तीन तीन बार बना दिया, तो मेरी ड्यूटी बनती है मैं पुरानी बातें भूल के सबको साथ लेके चलूँ। काम में मैंने कोई कमी नहीं रखी किसी के भी, सबको साथ लेके चलूँ और जीता के लाऊं पार्टी को, तब तो मैं समझता हूँ मेरा धर्म जो है जिताने का। और मैंने कहा मैं बचपन से ही मेरा संकल्प है सेवा करने का, मेरी अंतिम सांस तक मैं प्रदेशवासियों की सेवा करना चाहता हूँ, ये मैं बार बार कह चुका हूँ।
वहीं वसुंधरा राजे ने गहलोत के दावे को खारिज करते हुए कहा है कि मुख्यमंत्री इस साल के अंत में होने वाले विधानसभा चुनाव में हार से भयभीत होकर झूठ बोल रहे हैं। वसुंधरा राजे ने कहा कि रिश्वत लेना और देना दोनों अपराध हैं, यदि उनके विधायकों ने पैसा लिया है तो गहलोत प्राथमिकी दर्ज करवाएं। उन्होंने कहा कि सच तो यह है कि अपनी ही पार्टी में हो रही बगावत और रसातल में जाते जनाधार के कारण बौखलाहट में गहलोत ने ऐसे अमर्यादित और असत्य आरोप लगाए हैं। पूर्व मुख्यमंत्री वसुंधरा राजे ने कहा, विधायकों की खरीद फरोख्त में स्वयं गहलोत को महारत हासिल है, जिन्होंने 2008 और 2018 में अल्पमत में होने के बावजूद सरकार बनाई। हम भी सरकार बना सकते थे, लेकिन यह BJP के सिद्धांतों के खिलाफ था। वसुंधरा राजे ने कहा, मुख्यमंत्री द्वारा मेरी तारीफ करना मेरे खिलाफ उनका एक बड़ा षड्यंत्र है। मेरा जितना अपमान गहलोत ने किया कोई कर ही नहीं सकता। वह 2023 के चुनाव में होने वाली ऐतिहासिक हार से बचने के लिए ऐसी मनगढ़ंत कहानियां गढ़ रहे हैं जो दुर्भाग्यपूर्ण है और उनकी ये चाल कामयाब होने वाली नहीं है।
अगर आप भी लेना चाहते हैं देश दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। साथ ही नीचे दिए बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हर अपडेट आप तक पहुंच सके।